मद्धोप्रदेश भारती जन्ता पार्टी के अद्यक्ष विश्टनुदर्श शर्मा जिन्देश सब वीडी भाई कहते हैं हमारे साथ में वीडी भाई बहुत मेहनत लगी इस चुनाव के अंदर क्योंकि चुनाव बड़ा अलग प्रकार का था जबकि उप चुनाव तो और थोट पर ही काम करता है और उसी का कारण था किस मद्ध्यप्रदेश के 28 विद्धान स्वाओं की चुनाव को कारकरतों ने बहुत कंभी ता से लेकर कि सरकार हमारी बनी है और जिस मद्ध्यप्रदेश को पंद्रे महीनों में कमलनात की सरकार दिवुजे सिंग के नेतृ बीदी बाई आप आप कारकरताओं को पूरा पूरा महत्वत दे रहे हैं आप सारा रिस्पॉंस उनको दे रहे हैं लेकिन दिगवजे सिंग कमलनात जी कह रहे है कि प्रशासन का मिस्यूस किया गया है चीजों को हेर फेर की गई है चुनाव जी इतने के लिए ये तो करन से हो गया है और अभी ये इनकी हार की बॉखला अर्ट है और हार का ठीकरा किस पर फोड़ना जी दोनों नो तैक किया है तो कमलना जी ने भी कहा है कि पुलिस प्रशासन का दुर्पयों हुआ है और दिग जासीम गह रहे हैं कि एबीएम है को सकती है चिप है को सकती है तो हार का ठीक राफ फोड़ना की तैयारी कॉंग्रेस किया कहां आक्लान कर रहे है कॉंग्रेस कहीं नहीं है यह जमीन पर भी आपने देखा था यह मैं किवल मददान के बाद करनें जिसके बीए बास इसके एक्टारी का परिण्हां बताएगा भारती जनता पर्टी के कार करताओं ने बूत इस्तर पर जो मेहनत किये और जो बातमन बनाया बलकि मैं अगर ये कहूं तो गलत नहीं है कि भाज़पाद के कार्करताओं ने बूत मैनेजमेंट चुकिया और नीचे उतरकर जो माहौल बनाया और हमारे नेताओं की सुम्हपड़ भूमिका है जनता अवे जन्होंने सरकार गिजाने में एहम बूमिका निवाई तो उनसे कुछ प्लस होगा या उनका खामिया जाभगतना पड़ेगा नहीं प्लस होगा सिंधिया जी के कारण से सरकार बनी वो जो मित्र थे जन्होंने कमलनात की सरकार की दुरावस्था से पीड़ित और प्रतारित करके ग्वालिय रचल के साथ जो धोका और गढदारि में लेखले प्लस आधार पर चोला फा जाए फार। उसके कारण से पुरा बार्ति जन्ता पार्टी बनी के सिंधिया जिए के कारण से लाट पाय प्लस हागत लगा सिंधिया जी एक वरज्च का पीड़ें गो पूरा पूरा ला भारती जंता पार्टी को और मिलकर के हमने टीम स्प्रिट से चुना लड़ा है इस इलक्षिन में कमलनाथ एक बात हमेशा कहते थे एक तो बीजेपी के लोग जूट बोट बोलते हैं दूती चीज वो कहते थे कि मैंने माफिया राज के खिलाफ अभ्यान चराया और वो सारा माफिया जो है बीजेपी से जोड़ा हुआ था इसलिए शिवरा सिंग सापको इसलिए बीजेपी की जितने निताया सबको दिक्कर थी जूट कौन बोलता है यह तो देश जनता है अंतरास्टी जूट मंडली घुसित होगी दिगवजे सिंग जी के नेतरतों में पूरे देश के अंदर के बले एक प्रडेस मनि जो नेता प्रडेस का मुख्पंद्री रहा हूँ और वो यह कहा कि जनता की जाता हूं तो जनता बोर्ट मी देती है यह दिगवजे सिंग ने का मैं ने का ये तो सच है दिग्वे सिंग जी की शेकल देखे बोड कर जाते हैं कि सरकार उनके सारे बचा रहे थे चुनाब आया तो गायब हो गए वो पर्दे से दूसरी बात इसमें दिग्वे सिंग ने बड़ी रोचक बात कही कि मैं IPL को फालो करता हूँ कि आखरी जब ओवर रह जा जाते तब तक ती मौला रोड होई थी तो हाल तो उनके होगे दूसरा में कहना चाहता हूं कि यह जो माफिय राज की बात कर रहा है कमलना जी उमंग सिंगार में क्या का था किमिलेट के मंत्री हुए कि कम अधिगवजय सिंग माफिया के साहरे सरकार चला रहे है और कमलना जी कहते हैं माफिया खलाब कारवाई कर रहे थे यह उनीका अवारा निया अचिकती है कि यह पूरा राईता इनका प्हल चुका अंतरबड़ंद अंतरक्लात थी इनकी आपस की लडाई बेटों को लेकर के हैं अमद्र प्रदेश गंदर यह तो सबब हो गया इनका है ये बेटों को लेके मैं तोड़ा क्लियर कर दूँ इस पर हम चर्चा करेंगे ये बेटों में आते हैं एक तो जेवी जेवरदन सिंग और दूसरे शाद नेकुलना दो बेटे सब अपने अपने बेटे लाँच कर रहे हैं बीजेपी और चाहे कॉंग्रेस हो अभी कॉंग्रे इसलिए मैं तो उन्हीं की बात कर रहा हूं कि लड़ाई इनकी आपसी कॉंग्रेस के वेटों की एक अगला निक्तर तो कोन करेगा जेवी आएंगे के निकुलनात के कारण से तो उन्होंने आगर कंदर के दिया चुनाओं में कि हमारा ये दूरा है इसको अपने दामाद ब गलत नहीं होगा क्योंकि एक खास किस्म की राइज ने थी कि अगर आपने हमको गाली दी हमने इसको स्विकार किया और इसको भी अपने पाले में ले आते हैं ये तो है भई आपने बद्रदेश के एक ऐसे नित्तरत को तो चौथी बार मुक्षबंद्री वाना है उसका नं प्रदेश किसान की बेटेश नंगा भूका या आइटम कह देना यह आशा डालतें चुनाओं ने डालतें तो ने डालतें किसी महिला को भारती संस्कृती में इस परकार के सफदों का प्यों करना यह तो भूती दुर्भा की जनक है और आप एक एक एपका कल्चर अप उस स मैं उनके बारे में किसी के वेक्तिक जीवन में नहीं जाना चाहता और यह अच्छा भी नहीं होता कि राज नीतिम किसी को बोलें उनका जो कल्चर उनके सुसाइटिका ऐसा ही है लेकिन गाओं के गरीब के यह कल्चर ऐसा नहीं है बेटी का सम्मा आप आप बोले तो अबनाया था तो उसके बारे में को को चंता दोड़ी है लेकिन आप ऐसा कर रहे तेले के बाद कर दो आंगे के बाद कर दो चाहिए जो अधिकारी 600 क्रोड के घृटाले का रोपी हो उसको अपने सरकारी गभा बना दिया लेकिन मैंने जानकारी नहीं है क्या क्या करते हो व वो हम नहीं नहीं की जो पत्रकार मित्र वहां पर थे आज इंगलेंड सो नहीं ट्विट करके कहा कि मैंने इन आखों से देखा है मैं संजे सूरी साब को जानता हूं से मेरी बात होती है और उस मतले पे हमने खुब खुब ख़रे भी दिखाई हैं सच्चाई भी सामने लाने की कुशिश की है तो आपको लगता है कि आपकी सरकार डिली में है तो सिक दंगई जब नानवटी आयोग में सब को चोच चुका है करें को जलाया मेरे कहने का सब्सक्राइब कर दो जो संजे गांधी के मित्र हो जिनोंने इस देश के अंदर क्या नहीं किया है कि यहां मध्यप्रदेश को दिखावा करके आप सिंदवारा में आए थे मैंने तो का तक आपका कोई उध्योग नहीं है एक सो तैसर क्रोड का आपने अफिसल लेक्रिशन किया है तो का लूता राजनीती से अपने पैसा बुलिए ने जंदा के सामने बीडी जर्मा किसान का वेटा है कल अगर कोई अरत्पती बनता तो मुझे जबाब देना पड़ागा मैं कैसे बना यह भारती राजनीती की सुचता का परिणाम वो आना चाहिए सामने कहां आपने इससे बताए ना एक सो तैसर क्रोड कहां से आया आप करते मेरा उध्योग नहीं है तो अब उध्योग पती कैसे वने आपको निताओं नहीं कहा तो जूट वनने का काम गुमरा करने का कम तो कमलना चीए आप कर रहे हैं मद्यप्रदेस में खृइद परुख करने काम आप ने किया क्योंकि आप अभूध्यूग पती है व्यापार करते हैं बिनवर को पैसा दिखता है और इसलिए 15 महीने में आपने यही किया 15 महीने में सबसे पहले शायद दो विदायक आपके तोड़े थे वोटिंग के लिए शरत कॉल और नारेंट पाड़ी उन पे पूरा वरुसा है बिलकुल पूरा वरुसा है और उसमें भी वरुसा था इसलिए सरत कि मुझे खरी देने का प्रयास किया मेरा वो चोड़ा भाई चाहे कितना ही घरीब हो लेकिन उसने का कि में काव Je mug願 प्रयास किया मैं उसका जबाब दिया प्रयास किसमने है किया लगता हूं किया यह क्या होता है दबाव डलकर करके इस परकार के लोगों को ले घाने का प्रयास किया आप ने देखा चुनाव के दोरां दिविया सिंग ने क्या किया रोशन मिर्जा को तुम बैठ़ जा चुनाव में मैं निप तुम्हारा बो करा दूंगा ये क्या था यह भी कुंटिजम है यह भी तबाव की राजनी दिए पार्शन का टिकेट द कांग्रेस सब जगह से आज कांग्रेस का अंतरकल है इतना हो गया है तो कुछ बचा नहीं है कॉंग्रेस में यह केबल दसतारीक तर गो रहे हैं कि अपना हम वह सब करताब करके बाइंड अर जाएं जाएं जैसे कोई दुकान हो बीरी शर्मा साप करें एक पूरी एक किरदार में बात करें, उनका नाम है दिग्वेज सिंग, मद्द्यप्रदेश के पूर मुखंती है, मद्द्यप्रदेश कांगरेश के अद्याक्ष रहें, बड़े घाग और तिकरणगी दिवाग के मालेक हैं, असल राजनीता था कॉंगरेश में वही है, उनके बारे में क्या राए? मुझे लगता अच्छा नहीं है, उनके राए में खुद वो दे चुके हैं अपनी राए, क्योंकि दिगुजे सिंग जी ने कहा, जब लोगन उन से पूछा तो उनने का कि मैं जंता के विज जाता हूं, तो जंता बोट काट देती है, मुझे बोट नहीं देती है, इसका मत जो दिन भर देश के खिलाब बोलता है, सर्जिकल स्टाइक होती है, यह प्रूफ मंगते है, महुंचन सर्मा की सहाधत होती है, बटाला हाउस के अंदर एंकाउंटर में आतंकवादियों से ठेक एंकाउंटर कहते हैं, बलके उस आतंकवादी के घर भी जाते है, जिसको मार लागू होनी चाहिए, पाकिस्तान प्रेरित आतंकवाद के समर्थक हैं, मैंने पूछा कि भोपाल के अंदर आरिम मसूद बिधाय कोंग्रेस का आतंकवाद के समर्थन में इतना बड़ा जमाबारा करता है, रेली निकालता है, क्या दिगवजे सिंग और कमलना तुसके हुई होगी, नहीं हुई होगी तो हो जाएगी, लेकिन भारती जंता पार्टी ऐसे तत्तों को मद्दबर्देस के अंदर किसी भी कीमत पर नहीं चोड़ेगी, इनको जेल के सिंखचों में जाना ही पड़ेगा, आरे मसूद तो डंके की चोट पर कह रहे हैं कि मेरे साथ ज जेल जरूर जाना पड़ेगा, अब देश के खिलाप काम किया तो, तो चाए बो कोई भी हो, अगर देश के खिलाप आपने कुछ किया है, तो आप नहीं बचेंगे, आपको जेल जाना है, आपने मुखमती शिवराज सिंग जी सी बात की, कि भविश में इस तरह की घटना परशासन को ताकिक करें, इस तारे मुद्दों पर जहां जो आपशक है, वो जरूर इस पर चर्चा हुई है, इस चुनाओं में, उप चुनाओं में, जो कि कहना चाहिए कि मुख्य चुनाओं से ज्यादा महत्पून था दोनी पार्टियों के लिए, एक मुख्य कुरदार धे, शिवरा सिंग चुहांत, शिवराजी के बर्हें, क्या रहे हैं? इसलिए लोगों के साथ घुलने मिलने से लेकर जनता के दर्द को जानने वाला नेता है तो वो गरीबी वो गरीब से आया है उसमें गरीबी देखी है मध्यप्रदेश के विकास में एक जिस प्रकार से सोने मध्यप्रदेश बनाने का काम भारती जनता पार्टी के हमारी सरकारों ने जो काम किया चाहिए उमा जी से लेकर वावलाल गौर और सिवराज सिंग चौहान ने तेरे वर्ष जो काम समाला उमा जी ने का कि मैंने जिस ताकत से सरकार बनाई थी उसे जादा ताकत से मध्यप्रदेश को बनाने के लिए सिवराज जी ने सरकार चलाई तो एक सक्षम नितर तो है संबिदंसी नितर तो है और एक कारकरता भाव से काम करने वाला नितर तो है इसलिए मध्यप्रदेश में चौती बाहर मुख्यमंतरी बन करके आज मद्यप्रदेश को आगे ले जाने का कम सिवराजी कर रहे हैं विडी शर्मा साब की माने तो सरकार भारती जन्ता पार्टी की बन रही है मद्यप्रदेश में सरकार है ही यही सरकार चलेगी अब क्या पहले मुख्य काम क्या होंगे जो पार्टी और सरकार में के करेंगे सबसे पहले मुख्य काम ये है कि भारती जनता पार्टी ने उन सारी गरीब कल्याण की योजना है जो मद्द्पतिस में गरीबों के हितों के लिए जी थी उन योजनाओं को अभी हमने लागू करने का काम सुरू कर दिया है। उन योजनाओं से लोग लावानवित हो। केंदर सरकार के दोरा गरीबी गरीबों के जीवनिस्तर को उचा उठाने के काम जो हो रहा है। पुरू किशानों के लिए खड़े हो करके उनकी आए दोगनी हो, जो मानि परधान मंतरी कहते हैं आत्म निर्वार्वार भरत के माध्यम से गांगां को आत्म निर्वर गांडाना, सक्षब बनाना, इसमें भी मग्दोर्देश अग्रणी बने आपने देखा हुआ कि मानी परधान मंत्री ने जो स्टीट वेंडर्स का अभियान लिया आज भारती जंटा पार्टी की मद्देश की सरकार ने देश के अंदर सरबादिक स्टीट वेंडर्स को लाव दिलाने का कम मद्ध्य प्रदेश कंदर किया तो इस प्रकार से हर लोगों के लिए उनको कैसे हम खड़ा कर सकते हैं ये मद्ध्य प्रदेश को आगे ले जाने का जो प्रयास है और जो सुने मद्ध्य प्रदेश हमने बनाया उसको और सक्षम मद्यप्रदेश बनेगा ये पूल बिस्वास है इसी सरकार के नित्रत में बनेगा एक बार वीडियो है मैंने आपसे इंटर्विव में पूछा था क्या मैं भारती जनता पार्टी के भावी प्रदेश अद्देश से बात कर रहा हूँ आपने इंकार कर दिया था आप अद्देश बने मैं आजकर सवाल कर रहा हूँ क्या मैं मद्यप्रदेश के भावी मुख्बंती से बात कर रहा हूँ अद्राग जी आप मेरे मित्र हैं और पुराने समय से हम सब लोग काम करते रहा है अपने कभी भी देखा होगा मैं चाहिए विदार्दी बर्शन में था तब यह नहीं सूचता था क्या बनेंगे भारती जन्ता पार्टी में आया पहले तो मुझे यही नहीं पता था बाजपा में आऊँगा बाजपा में जब मुझे भेजा तो मैं चुनाव लड़ूगा यह भी मुझे नहीं पता था मैं तो यह फुल टाइमर काम काने वाला कार करता था मुझे लगा कहीं संग्धरमंतरी बन के काम करेंगे कहां चुनाव लड़ना है कहां से चुनाव लड़ेंगे ये भी पता नहीं था कजराव लड़ा दिया जनता ने आसिरवाद दिया उन सब लोगों ने मिलकर के चुनाव जिताया बाज़पा के नितरतों ने विश्वास किया उसके बाद मुझे महमंतरी बनाया अध्यक्ष बनाने में मुझे कलपने ही नहीं थी मैं कोई यहसे नहीं कह रहा हूँ मुझे बिलकुल कलपना नहीं थी कि मैं वाज़पा बारती जनता पाड़ी यहसे इतने बड़े दलका मैं अध्यक्ष बनूगा इसलिए हम कभी यह नहीं सोचते हैं हम अपने काम में निरंतर काम करते रहें और हम एक अच्छी जो जिम्मेदारी मिली है उसको भूमिका निर्वन कर सकूँ अभी तो मैं भारती जंता पाड़ी का अध्यक्ष बनाऊँ पद मुझे मिला है लेकिन अध्यक्ष बनने में समय लगता है उस पद के अन्रूप अपने आपको बनाने में समय लगता है तो इसलिए पहले तो मैं अध्यक्ष बूमिका में एक अच्छे से अच्छे उस बूमिका निर्वन कर सकूँ यह मेरा पहला प्र stub माकी क्या होगा ये मेरा काम नहीं है मैं तो अपने काम में करता रहें बस यही प्रयास है ये थे मद्धिप्रदेश भारती जिन्ता पार्टी के अध्यक्ष वीडी शर्मा जी जो कह रहे थे कि उनका काम है नितत सतत लगाता प्रयास करते रहना और सरकार कंटिन्यू होती है तो जन्हित के काम सबसे पहले की जाएंगे अनुरागोपाद याए दखनी उस बोपाद आप देख रहे हैं दखनी उस